नमस्कार स्टूडेंट्स, हिंदी में हमने सेवन पोएम कंप्लीट की है, आज हम उसकी एक्सरसाइज करेंगे। तो हमेशा की तरह ऊपर चैप्टर का नाम, पोएम का नाम, फिर उसके कवि का नाम, जन्म डेट, बर्थ डेट, उसकी मृत्यु डेट, ये सब आपको लिखना है बुक में। हम्म, सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे, एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, बादल को घिरते देखा है कविता किस दृष्टि से महत्वपूर्ण है? तो इसका आंसर मैंने तो शॉर्ट में लिखा है, हमेशा की तरह आपको पूरा आंसर लिखना है कि बादल को गिरते देखा है कविता प्रकृति के सौंदर्य वर्णन की दृष्टि से है, महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पे इस कविता में पूरी प्रकृति के सौंदर्य का वर्णन किया गया है, इसलिए। तो क्या होगा इसका आंसर? तो बादल को गिरते देखा है कविता प्रकृति के सौंदर्य वर्णन की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, आपको ऐसा लिखना होगा। सेकंड है, बादल को घिरते देखा है कविता का रचना काल कौन सा है? देखो काल का पूछा है, रचनाकार नहीं, रचनाकार यानी कि उसके कवि का नाम आएगा, लेकिन रचना काल, काल यानी कि समय, तो कौन से समय में ये है, तो इसका ये कौन सा समय है? तो पावस ऋतु अथवा तो वर्षा ऋतु के वर्षा ऋतु का समय था। पावस ऋतु लिखोगे तो भी चलेगा और वर्षा ऋतु लिखोगे तो भी चलेगा, लेकिन पूरा सेंटेंस आपको बना के लिखाना है, लिखना है। थर्ड है, कवि ने कमल को किस रंग का बताया है? तो कवि ने कमल को सुनहरे रंग का बताया है। फोर है, बादल को घिरते देखा है कविता में कवि किसका परिवेश प्रस्तुत किया है? कवि ने, यहाँ पे कवि ने आएगा। हम्म, तो इसका, इसका आंसर होगा ये बादल को गिरते देखा है कविता में कवि ने हिमालय के मानसरोवर और पर्वत शिखरों का परिवेश प्रस्तुत किया है। क्या आएगा इसका आंसर? तो बादल को गिरते देखा है कविता में कवि हिमालय के मानसरोवर और पर्वत शिखरों का परिवेश प्रस्तुत कवि ने आएगा। यहाँ पे बीच में ने आएगा, कवि ने हिमालय के मानसरोवर और पर्वत शिखरों का परिवेश प्रस्तुत किया है। आया समझ में? तो यहाँ पे ये वन लाइन आंसर कंप्लीट होते हैं। आपको लेखक के नाम, कवि के नाम, सॉरी बर्थ डेट, ये सब भी वन लाइन आंसर या तो एमसीक्यू में पूछे जाएंगे, तो वो भी आपको पढ़ लेना है। अभी नेक्स्ट टॉपिक है एमसीक्यूज।
एमसीक्यू में फर्स्ट एमसीक्यू है, कवि ने अमल धवल गिरी के शिखरों पर किसको घिरते देखा है? तो इसका आंसर होगा बादल को। सेकंड है, कवि ने छोटे छोटे मोती जैसे कणों को मानसरोवर में कहाँ पर घिरते देखा? तो इसका आंसर होगा स्वर्ण कमल पर। थर्ड है, जब बादल को घिरते देखा तब किस ऋतु का प्रभाव था? हुँ? तो इसका होगा वसंत ऋतु का प्रभाव था। हाँ, या तो वर्षा ऋतु, ऐसे ये वसंत ऋतु आएगा इसमें। वापस से रिपीट करती हूँ, फर्स्ट एमसीक्यू का आंसर होगा बादल को, सेकंड एमसीक्यू का आंसर होगा स्वर्ण कमल पर और थर्ड एमसीक्यू का आंसर होगा वसंत ऋतु। तो यहाँ पर वैसे तो तीन एमसीक्यू दिए हैं, लेकिन आपको चैप्टर के बीच में से भी पूछा जा सकता है या तो पोयम के बीच में से, तो आपको पूरी पोयम रीड करनी होगी। <clears throat> अब है दो दो वाक्यों में उत्तर। दो दो वाक्य में उत्तर में फर्स्ट क्वेश्चन है, कविता के प्रथम चरण में क्या दृश्य है? मतलब पहला जो है पैराग्राफ, पैराग्राफ उसका। इस कविता के प्रथम चरण में निर्मल सफेद बर्फ से आच्छादित पर्वत शिखर पर बादल गिर आए हैं तथा मानसरोवर झील में खिले हुए कमल के सुनहरे फूलों पर छोटी छोटी मोती जैसी शीतल बूंदें गिर रही है। ये दृश्य दिखाई दिया, मतलब इस दृश्य का वर्णन किया गया है। रिपीट करती हूँ, इस कविता के प्रथम चरण में निर्मल सफेद बर्फ से आच्छादित पर्वत शिखर पर बादल गिर आए हैं तथा मानसरोवर झील में खिले हुए कमल के सुनहरे फूलों पर छोटी छोटी मोती जैसी शीतल बूंदें गिर रही है। तो ये इसका आंसर होगा। अभी सेकंड है, हंस किससे उबकर शीतल शीतलता प्राप्त करने हिमालय पर आते हैं? तो पावस की ऋतु की उमस बहुत कष्टदायी होती है। हंस पावस ऋतु की उमस से उबकर शीतलता प्राप्त करने हिमालय पर आते हैं। क्या है इसमें कि जो पावस ऋतु होती है, तो पावस ऋतु की उमस बहुत कष्टदायक होती है। किसके लिए? हंस के लिए। तो इस इस ऋतु से सॉरी उब शीतलता प्राप्त करने के लिए फिर ये लोग हिमालय पर आते हैं।
वापस से करती हूँ। पावस की ऋतु की उमस बहुत कष्टदायक होती है, कष्टदायक यानी कि मुश्किल होती है सहना। हंस पावस ऋतु की उमस से उब कर शीतलता प्राप्त करने हिमालय पर आते हैं। मतलब ये जो पावस ऋतु होती है ना, वो एकदम गर्मी का वो हो जाता है माहौल, हम्म, तो उसमें ये लोग उब जाते हैं, मतलब बोर हो जाते हैं, तो फिर उससे शीतलता प्राप्त करते हैं। बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तो हमें भी ठंडक चाहिए ना, शीतलता प्राप्त करना यानी कि ठंडक प्राप्त करने के लिए फिर वो हिमालय के शिखरों पर आ जाते हैं। जैसे ग्रीष्म ऋतु होती है सब गर्मी से परेशान हो जाते हैं, तो उस हिसाब से उसी तरह से ये पावस यानी कि वर्षा ऋतु होती है तभी हंस भी परेशान हो जाते हैं और अपने आप को शीतल, अपनी ये परेशानी दूर करने के लिए फिर हिमालय के, हिमालय पर आते हैं और ठंडक, शीतलता यानी कि ठंडा ठंडा वातावरण महसूस करते हैं, जो उनके लिए एकदम सही वातावरण है।
सॉरी शीतलता प्राप्त।
ठीक है, अब है question number three. Third question question है, बासंती सुबह में सरोवर के किनारे शैवालों की हरी दरी पर किससे प्रणय कलह का दृश्य है? हाँ, सरोवर के किनारे जो शैलों की हरी दरी है, मतलब ग्रीन चादर जैसा लगता है, जिसको हम लील कहते हैं, ग्रीन कलर की, तो उसके ऊपर किसके प्रणय का, मैंने पहले भी बोला प्रणय का यानी कि प्रेम, जो प्रेम करते हैं दो नर और मादा पंछी, उसका दृश्य है। तो यहाँ पे पूरा आंसर ऐसा आएगा कि बासंती सुबह में सरोवर के किनारे शैवालों की हरी दरी पर चकवा और चकवी के प्रणय कलह का दृश्य है। जो मैंने ले आपको पोयम में समझाया कि उनको ऐसा श्राप था कि वो रात को अलग हो जाते हैं और दिन को मिलते हैं। तो ऐसे इसके सौंदर्य का, इसके प्रणय कलह का दृश्य होता है सुबह में। फिर फोर्थ क्वेश्चन है, बादल को घिरते देखा है कविता में कवि ने किरणें और शिखर को कैसा बताया है? जो सूर्य की किरणें थे और हिमालय के शिखर उनको कैसा बताया है? तो बादल को घिरते देखा है कविता में कवि ने सुबह के बाल सूर्य की किरणों और शिखर पर इन किरणों के पड़ते सुनहरे प्रकाश का वर्णन किया है। कवि ने किरणों को मृदु तथा शिखर को स्वर्णाभ अर्थात तो सोने की आभा जैसा बताया है। वापस से रिपीट करती हूँ, बादल को घिरते देखा है कविता में कवि ने सुबह के बाल सूर्य की किरणें और शिखर पर इन किरणों के पड़ते सुनहरे प्रकाश का वर्णन किया है।
कवि ने किरणों को मृदु तथा शिखर को स्वर्णाभ अर्थात तो सोने की आभा जैसा बताया है। हाँ, शिखर का वर्णन किया है, फिर शिखर पर जो सोने, जो बाल सूर्य की किरणें गिर रही है, हम्म, उसका वर्णन किया है। फिर वो वो किरणें, किरणों को उन्होंने मृदु कहा है और किरणों के ऊपर, सॉरी, जो ये किरणें शिखर के ऊपर पड़ रही है तो उसको स्वर्णाभ यानी कि सोने की आभा जैसा, आभा यानी कि सोने को सोने जैसे दिखने वाली, ऐसे ही बताया गया है। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर टू थ्री लाइन आंसर भी कंप्लीट होते हैं। आशा रखती हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये सब आपको नोटबुक में लिख लेना है। नेक्स्ट टॉपिक हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अस्तु।